हैल्लो दोस्तों, LDCE RAILWAY TECH & MATHEMATICS में आप लोग का स्वागत है। आज हम लोग MODEL QUESTION BANK से जितने भी क्वेश्चन होता है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। यह मॉडल सेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसी से क्वेश्चन LDCE JE के अंतर्गत जो भी क्वेश्चन होता है, LDCE JE या AWM, AME, सभी के लिए यह क्वेश्चन जो है इसी मॉडल सेट से मतलब कि इसको सेट किया जाता है एग्जाम में। देखिए पहले हम ऊपर ही पढ़ देते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है 23-24, लिखा है MODEL QUESTION BANK for selection to the post of junior engineer mechanical या मैकेनिकल डिपार्टमेंट का है। और क्या लिखा है, अंडर 25% इंटरमीडिएट कोटा, 25% इंटरमीडिएट कोटा के अंतर्गत जो एग्जाम होता है उसी का यह मॉडल सेट है। इसमें के सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ही चुनिंदा है, इसी में से क्वेश्चन को सेट किया जाता है। और इसका जो है हम प्रथम फर्स्ट पार्ट जो है हम बना दिए हैं, इसका हाँ, आज हम सेकेंड पार्ट देखेंगे। फर्स्ट पार्ट में हमने 1 से लेकर 30 तक क्वेश्चन को डिस्कस किया था और उसमें पूरी डिटेल रूप से बताया गया एक एक क्वेश्चन। यानी मैंने तो कहने के लिए 30 ही क्वेश्चन को डिस्कस किया था, लेकिन एक क्वेश्चन पर कम से कम 5 10 इस तरह मतलब क्वेश्चन को डिस्कस किए हैं। लगभग 100-150 क्वेश्चन को हमने क्लियर किया है। ठीक उसी प्रकार इसमें भी पूरे डिटेल रूप से आपको बताया जाएगा। कॉपी कलम हो सके तो लेकर बैठें, क्योंकि एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और एक क्वेश्चन पर पूरा हम डिटेल रूप से आपको डिस्कस करेंगे ताकि आपको पूरा कंफ्यूजन दूर हो जाए, कहीं भी डार्क न रहे। चलिए तो हम 30 तक क्वेश्चन को करा दिए हैं। 31 नंबर क्वेश्चन से हम चलेंगे। यह पार्ट 2 है मॉडल सेट का। उस मतलब पार्ट 1 को भी जा करके आप लोग देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट उसमें बताया गया है सारे के सारे क्वेश्चन। चलिए देर ना करते हुए हम अब क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 31, 30 तक बना दिया गया फर्स्ट पार्ट में। 31 कह रहा है कि बोगी माउंटेड ब्रेक सिस्टम में किस पहिए के व्यास पर ब्रेक गियर को कनेक्टिंग लिंक के अगले आंतरिक छेद में स्थानांतरित किया जाना चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन को अच्छे तरह से आप लोग समझते चलिएगा। तो इसका आंसर है आठ सौ उनचालीस। ये आठ सौ उनचालीस ये जो है पहिए का व्यास है। इतना अगर आठ सौ उनचालीस एम एम पहिए का व्यास रहे तब जाकर के कनेक्टिंग लिंक के अगले आंतरिक छेद के आ-, में स्थानांतरित किया जाएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं 32 नंबर क्वेश्चन में। 32 में क्या कर रहा है कि I R C A part 4 के अनुसार एकल कार परीक्षण रिंग के साथ तीन दशमलव आठ के जी से चा-, जीरो दशमलव चार के जी पर सी एम स्क्वायर तक ब्रेक सिलेंडर का दबाव रिलीजिंग समय क्या होता है। देखिए यहाँ पर आया रिलीजिंग समय, ये तो दबाव हो गया। तो देखिए रिलीजिंग समय जो होता है 15 से पंद्रह से बीस सेकेंड होता है, ठीक है। यहाँ पर एक आता है अप्लाई, तो अप्लाई जो होता है तीन से पाँच सेकेंड में सेकेंड में होता है, लेकिन रिलीजिंग टाइम जो है पंद्रह से बीस सेकेंड में यह रिलीज हो जाता है, ठीक है। चलिए तैंतीस नंबर में क्या करें कि एस सी टी आर, देखिए पहले एस सी टी आर का फुल फॉर्म जानिए, सिंगल कार टेस्ट रिंग, ठीक है, सिंगल कार टेस्ट रिंग। तो ये जो है कोचिंग के लिए होता है और WAGON में आता है एस डब्ल्यू टी आर, तो सिंगल WAGON टेस्ट रिंग होता है, ठीक है। WAGON में जो है एस डब्ल्यू टी आर होता है और कोचिंग में जो होता है एस सी टी आर होता है, यानी सिंगल कार टेस्ट रिंग, ठीक है। तो, तो सिंगल कार टेस्ट रिंग का आपने मतलब फुल फॉर्म जाना और क्या कह रहा है कि सिंगल कार टेस्ट रिंग के साथ संवेदनशील, ठीक है, यानी सेंसिटिविटी टेस्ट के बारे में बात कर रहा है कि संवेदनशील परीक्षण के दौरान ब्रेक पॉइंट दबाव में गिरावट होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन जो है सेंसिटिविटी टेस्ट और एक होता है इनसेंसिटिविटी टेस्ट, अर्थात संवेदनशील परीक्षण और एक होता है असंवेदनशील परीक्षण। तो आपके सामने जो है संवेदनशील परीक्षण का है, तो आप देखिए यहाँ पर दिया हुआ है जीरो पॉइंट छः के जी पर सी एम स्क्वायर इन छः सेकेंड, ठीक है। तो कहने का तात्पर्य है कि जीरो पॉइंट छः के जी पर सी एम स्क्वायर इतना जो है प्रेशर रहेगा और छः सेकेंड में यह होता है। और एक होता है इनसेंसिटिविटी टेस्ट यानी असंवेदनशील परीक्षण, तो इसके लिए क्या होता है जीरो पॉइंट तीन के जी पर सी एम स्क्वायर इन साठ सेकेंड, यहाँ पर जो इन छह सेकेंड दिया है तो इसमें होता है इन साठ सेकेंड, ठीक है। तो इसको लिख लीजिएगा दोनों क्वेश्चन एक जगह, ठीक है। तो ये हो गया सेंसिटिविटी और इनसेंसिटिविटी का बता दिए, आगे बढ़ते हैं। चौंतीस नंबर में क्या कह रहा है कि सीसी रेक ब्रेक पावर प्रमाण पत्र की वैधता क्या होता है। सीसी मतलब कि क्लोज सर्किट रेक, ठीक है, क्लोज सर्किट रेक के लिए brake power BPC, brake power BPC का वैधता पूछ रहा है, ब्रेक पावर सर्टिफिकेट की वैधता कितना होता है। तो देखिए यहाँ सी नंबर है कि पचहत्तर सौ किलोमीटर चल जाए या पैंतीस दिन जब हो जाए, इसमें से जो पहले आ जाएगा उतना दिन तक, कहने का मतलब बीपीसी की वैधता जो है खत्म हो जाएगी, अर्थात इतना दिन तक वैध रहेगा, यानी पचहत्तर सौ किलोमीटर या पैंतीस दिन जो भी पहले आए उतना दिन तक वैध रहेगा, इससे ज़्यादा हो जाएगा तो बीपीसी जो है ब्रेक पावर सर्टिफिकेट का वैलिड खत्म हो जाएगा। पैंतीस नंबर में क्या करें कि मालगाड़ी के वैक्यूम ब्रेक बीपीसी का रंग क्या होता है, ठीक है। अब इसमें देखिए इन टू एंड या सीसी रेक इस तरह कुछ नहीं इंडिकेट किया हुआ है, खाली क्यों लिख दिया है मालगाड़ी। तो इसके लिए हम कहेंगे कि एक और वीडियो हमने बनाया है या पीडीएफ भी आप लोग को दिए हैं, क्या बोलते हैं उसका, वी वी आई वैगन जो मॉडल सेट हमने अपने टाइपिंग करवा कर जो पूरा एकदम तैयार किए हुए हैं, वो पीडीएफ आप लोग को भेज दिया गया है, वीडियो भी बनाए हैं, उसमें जा कर के देखें, पूरा डिटेल रूप से बताए हैं, ठीक है। तो ये केवल मालगाड़ी के जिक्र जो है यह किया है, ठीक है। तो मालगाड़ी के वैक्यूम, यहाँ पर वैक्यूम की बात किया, मेन ध्यान देने जोग बात यह है कि वैक्यूम बीपीसी का रंग क्या होता है, तो पिंक होता है, ठीक है। मालगाड़ी के वैक्यूम यहाँ पर ध्यान देना, जब वैक्यूम अगर क्वेश्चन में आ जाए तो पिंक होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, छत्तीस नंबर में क्या कह रहा है कि एयर ब्रेक गुड्स ट्रेन एक सिरे से दूसरे सिरे तक, यानी इंड टू इंड की जो है बात किया है कि ब्रेक पावर प्रमाण पत्र का रंग क्या होता है, इसमें इंडिकेट किया हुआ है एंड टू एंड रेक के लिए। तो इसमें जो है देखिए ग्रीन हो जाएगा, ठीक है, और सीसी रेक के लिए जो होता है येलो होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर एंड टू एंड रेक के लिए आ गया ग्रीन होता है बीपीसी का रंग, यानी ब्रेक पावर सर्टिफिकेट का रंग जो है ग्रीन होता है। आगे बढ़ते हैं सैंतीस नंबर में, गहनता जांच की गई एयर ब्रेक मालगाड़ी का प्रभाविक ब्रेक सिलेंडरों का न्यूनतम प्रतिशत। देखिए अगर गहन जांच किया गया है एयर ब्रेक गुड ट्रेन के लिए, ठीक है, गहन जांच की गई है एयर ब्रेक मालगाड़ी पर प्रभावी ब्रेक सिलेंडर का न्यूनतम, न्यूनतम प्रतिशत क्या है, क्या है। अगर जांच किया गया, उस जांच के बाद जस्ट उसका ब्रेक पावर प्रतिशत क्या होगा इसके बारे में यह किया तो इसका हो जाएगा नब्बे प्रतिशत, ठीक है। वहीं अगर आता ओरिजिनेटिंग स्टेशन या प्रारंभिक स्टेशन तो वहां पर हंड्रेड परसेंट हो जाता, ठीक है। तो यहाँ पर जो है गहनता जांच हुआ है जस्ट उसके बाद में ब्रेक पावर कितना होना चाहिए, तो ये जो है नब्बे परसेंट होना चाहिए, जो सी नंबर में आप देखे हैं। चलिए अड़तीस नंबर में क्या कह रहा है कि प्रारंभिक स्टेशन पर एयर ब्रेक सीसी रेक का ब्रेक पावर प्रतिशत कितना होता है। देखिए यहाँ पर प्रारंभिक स्टेशन आ गया, अर्थात ओरिजिनेटिंग स्टेशन की अब बात कर रहा है, तो यहाँ हो जाएगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। चलिए उनचालीस नंबर में क्या कह रहा है कि अंठावन, यानी अंठावन को बोगी लगा हुआ है क्या, अंठावन वर्क्शन वैगन के ब्रेक वैन आवश्यक न्यूनतम बीपीसी दबाव, ठीक है, न्यूनतम यह कह रहा है बीपीसी दबाव कितना होगा अंठावन बक्सन वैगन के ब्रेक वैन में, अंठावन जो बक्सन वैगन उसमें लगा हुआ है, ब्रेक वैन में आवश्यक न्यूनतम कितना हो जाएगा उसमें दबाव, तो इसमें हो जाएगा चार दशमलव सात के जी पर सी एम स्क्वायर, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चालीस नंबर में हम चलते हैं। चालीस नंबर में कह रहा है कि मालगाड़ी में वायु दाब की अनुरोध रिसाव जी संतानवे के अनुसार कितना होता है, मालगाड़ी के लिए अब बात किया हुआ है, ठीक है। तो इसमें हो जाता है पच्चीस के जी पर सी एम स्क्वायर। देखिए यहाँ पर जो है दशमलव जो है इसका छूट गया है, ठीक है ना। मालगाड़ी में वायु के दबाव अनुरोध रिसाव दर जी संतानवे के अनुसार कितना, यहाँ पर जो है टू फाइव है, ठीक है ना, जीरो पॉइंट टू फाइव होता है, जीरो पॉइंट टू फाइव होता है। यहाँ पर पॉइंट जो है यहाँ पर टाइपिंग करने में इसको गड़बड़ हो गया है, ठीक है। तो मालगाड़ी में वायु दाब के अनुरोध रिसाव दर जी संतानवे के अनुसार जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है, जीरो पॉइंट टू फाइव मालगाड़ी के लिए, और कोचिंग के लिए केवल जीरो पॉइंट टू होता है, ठीक है, टू के जी पर C M square, zero point two K G पर सी एम स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर टू फाइव जो है मालगाड़ी के लिए होता है, रिसाव दर यानी ड्रॉप जो होता है उसके लिए लिखा है, ठीक है। चलिए इकतालीस नंबर में क्या कह रहा है कि मालगाड़ी में कंपोजिट ब्रेक ब्लॉक की निंदनीय, देखिए यहाँ पर जो है यह इंडिकेट नहीं किया हुआ है कि कौन सा मतलब के टाइप या एल टाइप, ठीक है, इस टाइप के होता है। तो चलिए मैं इसको इस तरीके से मैं बता देता हूँ। एक होता है के टाइप, एक होता है एल टाइप और तीसरा होता है सी आई टाइप, ठीक है। सी आई का मतलब कास्ट आयरन, ठीक है। तो के टाइप का, के टाइप जो होता है बारह, बारह एम एम होता है, मतलब बारह एम एम क्या पहले लिख देते हैं, यह होता है दस एम एम, ठीक है, और सी आई टाइप होता है बीस एम एम, ठीक है। कहने का तात्पर्य है, क्वेश्चन पढ़िए कि मालगाड़ी में कंपोजिट, देखिए इंग्लिश में कंडेमिंग लिमिट, यहाँ पर निंदनीय नहीं लिखा, लिखा है ना, condemning limit of composite brake block in goods train, ठीक है। मालगाड़ी में कंपोजिट ब्रेक ब्लॉक की निंदनीय सीमा यानी कंडेमिंग साइज कितना होता है, या इस तरह से भी क्वेश्चन कर दिया जाता है कि ब्रेक ब्लॉक कितना घिस जाए या घिस करके शेष बच जाए या रह जाए तो उस हम ब्रेक ब्लॉक को बदल देंगे, ठीक है। तो के टाइप ब्रेक ब्लॉक जो होगा उसका बारह एम एम अगर घिस बारह एम एम घिस करके शेष बच जाए या उतना रह जाए तो हम बदल देंगे। एल टाइप जो होगा उसका दस एम एम होगा तो हम उसको बदल देंगे। और सी आई टाइप जो होता है कास्ट आयरन टाइप का बीस एम एम घिस करके बच जाए, शेष रह जाए या निंदनीय सीमा अगर पूछे सी आई टाइप का तो यह बीस एम एम होता है, ठीक है। तो इकतालीस का आंसर जो है दस एम एम दिया है, लेकिन इसमें यह इंडिकेट नहीं दिया है कि के एल या सी आई टाइप, इसलिए मैं तीनों को यहाँ पर आप लोग के सामने रख दिया, आप लोग कॉपी में लिख लेंगे, ठीक है। अब चलिए बयालीस नंबर क्वेश्चन में, बयालीस नंबर, एक भरी हुई बीसीएन वैगन का पिस्टन स्ट्रोक कितना होता है। देखिए यहाँ पर हम आपको ज़्यादातर इसमें आप लोग कंफ्यूज करते हैं क्योंकि पिस्टन स्ट्रोक जो है बहुत तरह का मतलब सब गाड़ी का अलग-अलग होता है, इम्पीटी कंडीशन में अलग होता है और क्या बोलते हैं भरी हुई स्थिति यानी लोडेड कंडीशन में अलग होता है, इसलिए आप लोग इसमें ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं मेरे समझ से, इसलिए इसके बारे में आप लोग डिटेल रूप से जान लें, ठीक है। हो सके तो कॉपी कलम रेडी कर लें, ठीक है। तो आप लोग कॉपी में लिखेंगे, कोमा दे करके हम बोल दे तो अच्छा रहेगा, मैं कितना लिखूंगा, हम बोलते जाते हैं, आप लोग लिखते जाइए, ठीक है। फर्स्ट में लिखिए बॉक्सन, क्या लिखेंगे, बॉक्सन।
बॉक्सन, उसके बाद में लिखेंगे बॉक्सन, हम बोलते हैं लिखिए बॉक्सन, बॉक्सन H S, B C N, B C N H S, comma देकर लिखिएगा, फिर से, फिर से शुरू से बॉक्सन comma बॉक्सन H S comma दीजिए, फिर लिखिए बी सी एन कोमा दीजिए, फिर अगला लिखिए B C N H S, ठीक है, या बी सी एन ए, ठीक है, इसको कोमा दे दीजिए। उसके बाद लिखिए बी आर एन कोमा दीजिए, B R N A comma दे दीजिए, बी, उसके बाद लिखिए B T P G L N, B T P G L N, ठीक है, इतना लिख लिए। तो इस सब का जो है मतलब पिस्टन स्ट्रोक पचासी में आप लिख लिए होंगे, हम बोल दिए हैं, ना हो तो रिपीट कर आप वीडियो को बैक कर लीजिएगा। तो इसका इम्पीटी कंडीशन में जो है, खाली स्थिति में जो है इसका हो जाता है पचासी एम एम, एम एम है प्लस माइनस दस एम एम, ठीक है, इम्पीटी कंडीशन में। वहीं लोडेड कंडीशन में जो है इसका हो जाता है एक सौ तीस एम एम, एम एम आप लिख लीजिएगा, प्लस माइनस दस एम एम, ठीक है। आपने तो पूरे तरीका से लिख लिया, ऊपर हम लिखा दिए हैं box N, box N H S, B C N, B C N H S, B C N A, B R N, B R N A, B T P G L N, इसका हमने यह लिखाया है। इतना आपका पिस्टन स्ट्रोक है, सिलेंडर का जो पिस्टन स्ट्रोक होता है, ठीक है। ये तो एक नंबर में हो गया। दो नंबर में आप लिखिए कि फर्स्ट में मैंने लिखाया कि बॉक्सन एच एस, लेकिन दूसरा नंबर में क्या लिखा है कि बॉक्सन एच एल, ठीक है, B O X N H L, E H L है, ठीक है, और कोमा दे दीजिए B C N H L, ठीक है, बी सी एन ये एच एल है, ठीक है ना, उसमें मैंने लिखाया था एच एस, लेकिन इसमें लिखा गया है एच एल, ठीक है। तो इसमें जो है इसका जो है इम्पीटी कंडीशन में जो है इसका भी पचासी प्लस माइनस दस एम एम ही होता है, और लोडेड कंडीशन में इसका थोड़ा सा कम हो जाता है, यानी एक सौ बीस प्लस माइनस दस एम एम होता है, ठीक है। तो ये आप लिख लेंगे, बहुत ही हम इंपॉर्टेंट बता रहे हैं क्योंकि इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन आप लोग कंफ्यूज करते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब <clears throat> बीएलसी, अब हम बताएंगे तीन नंबर में लिखिए बीएलसी, ठीक है। तो बीएलसी का जो है, बीएलसी या कहीं यहाँ पर है बीएलसी या बीएलएल, ठीक है, तो बीएलएल नहीं आता है, बीएलसी लिखिए या लिख देते हैं बीएलएल, ठीक है। तो इसका जो है, इसका जो होता है इम्पीटी कंडीशन में पंचानवे प्लस माइनस दस एम एम, ठीक है। और लोडेड कंडीशन में आपको यहाँ पर ई लिख दीजिए इम्प्टी कंडीशन, और लोडेड कंडीशन में जो है इसका एक सौ बीस प्लस माइनस दस एम एम हो जाता है, ठीक है। ये हो गया B C N, B L C का बोगी लो, बी एल सी का फुल फॉर्म होता है बोगी लो कंटेनर, ठीक है। तीन नंबर, ये चार नंबर में लिखिए। अब चार नंबर में लिखिए B T P N, B T P N, ठीक है, बी टी पी एन का। तो बी टी देखिए ऊपर भी हमने लिखाया है बी टी पी एन फर्स्ट में एक नंबर में, तो उसमें कंडीशन अलग है, B T P G L N मैंने लिखाया है फर्स्ट में, लेकिन यहाँ पर जी, यहाँ पर जी एल एन नहीं लगा हुआ है, केवल बी टी पी ई एन है जो टैंक वैगन जो होता है उसके लिए है। तो इसका देखिए पिस्टन स्ट्रोक बदल जाता है, इसका जो है इम्पीटी कंडीशन में जो है सतासी प्लस माइनस दस होता है, ठीक है, सतासी प्लस माइनस दस एम एम, और लोडेड कंडीशन में जो है एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह प्लस माइनस दस एम एम, ठीक है, एक सौ सत्रह एम एम प्लस माइनस दस एम एम होता है बी टी पी एन का, ठीक है। तो इसको जो है याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट हमने क्वेश्चन ये बताया है। चलिए एक और बता, दो तीन और बता देते हैं। बी बी जेड सी में और भी ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं, बी वी जेड सी और एक होता है, बी वी जेड आई, ठीक है, बी वी जेड आई, ठीक है। तो इसमें पहले बी बी जेड सी में, तो बी बी जेड सी जो है जानबे करते हैं कि उसमें क्या वो गार्ड साहब जो है रहते हैं, उसमें लोडेड और इम्पीटी नहीं होता है, ठीक है। तो इसका होता है पिस्टन स्ट्रोक, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा यह क्वेश्चन रिपीट होता है बी बी जेड सी वाला, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो सत्तर प्लस माइनस दस एम एम होता है, ठीक है ना। और बी वी जेड आई जो होता है, तो बी वी जेड आई में जो होता है, इसमें जो है क्या बोलते हैं बी एम बी सी यानी ICF का उसमें ट्रॉली लगा रहता है, ठीक है। बी एम बी सी यानी बोगी माउंटेड ब्रेक सिलेंडर वाला उसमें लगा रहता है, ठीक है। तो इसमें हो जाता है जो ICF का जो पिस्टन स्ट्रोक होता है, अर्थात बी एम बी सी का बोगी माउंटेड ब्रेक सिलेंडर वाला, उसी का, क्योंकि उसी का इसमें ट्रॉली लगा रहता है, बोगी लगा रहता है, तो इसका हो जाएगा बत्तीस एम एम। चलिए यहाँ पर प्लस माइनस वन एम एम होता है, ठीक है, लेकिन बत्तीस ही आता है, ठीक है। जो अब डिटेल बता रहा हूँ तो डिटेल में आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये पूरा जो मुख्य मुख्य जो ज़्यादातर कंफ्यूज करते हैं आप लोग, उसमें हमने आपको बता दिया, इसको आप लोग कॉपी में नोट कर लेंगे, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, तो इसका आंसर हमने नहीं बताया, तो इसमें जो है आप, हम तो पूरा बताए दिए, दिए तो बीसीएन का लिखा है तो एक सौ यहाँ पर तीस हो जाएगा, इसी में एक सौ तीस प्लस माइनस हमने दस एम एम बताया है, ठीक है। तो आप देखेंगे आपका क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा, ठीक है। जो कंफ्यूज वाला क्वेश्चन होगा मैं डिटेल में पूरा, ये भी वीडियो जो है पूरा हम डिटेल में बताने वाला है, केवल आप मेरे साथ बने रहिए और वीडियो के अंत तक जो है आप बने रहिए। और यह पीडीएफ कैसे मिलेगा आपको वीडियो के अंत में हम जरूर बताएंगे, ठीक है। देखिए अलार्म चैन उपकरण संचालित करने के लिए खींचने की आवश्यकता, देखिए ये होता है सात से दस केजी, ठीक है। सात से दस केजी का हम लोग जब बल लगाते हैं, वेट लगाएंगे, खींचेंगे तो ब्रेक लग जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखिए दिया है छः दशमलव चार से दस केजी, ठीक है। अब इसमें ऑप्शन को हम पढ़ रहे हैं तो देखिए दस किसी में भी नहीं दिखाई दे रहा है, इसमें दस दिखाई दे रहा है, लेकिन अगला में सात किसी में नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो आप कहीं देखिए ये अभी क्वेश्चन समझने, समझने की बात है। क्या समझना है कि हम लोग जो है जो भी पीडीएफ पढ़ते हैं, वीडियो देखते हैं या नोट्स पढ़ते हैं तो सब में क्या लिखा हुआ है, सात से दस केजी, लेकिन इसमें आ गया छः दशमलव चार से दस केजी, ठीक है। तो यही सब इसी में से जब क्वेश्चन को जब सेट वो लोग करते हैं, वही यह मॉडल सेट है, क्वेश्चन बैंक है, जिसमें से क्वेश्चन एलडीसी के लिए सेट किए जाते हैं, चाहे वो हेल्पर टू टेक्नीशियन हो, जेई हो, AWM हो, एएमई हो, सभी के लिए। तो यहाँ छः दशमलव चार से दस के जी, ठीक है। लेकिन होता यह जो है थ्योरी में बुक में पढ़ेंगे एक्चुअल रूप से इतना ही होता है, लेकिन सेट में पढ़ेंगे या क्वेश्चन क्या बोलते हैं पीडीएफ में पढ़ेंगे, वीडियो में देखेंगे तो सभी लोग सात से दस के जी ही बताते हैं, न्यूनतम सात के जी, अधिकतम दस के जी, ठीक है। तो चलिए आप इस क्वेश्चन को हमको लगता है कि समझ गए होंगे। चौवालीस में क्या कर रहा है कि एक कोच के कंपोजिट ब्रेक ब्लॉक की मोटाई कितना होता है। देखिए यहाँ भी देखिए यहाँ पर कंडमिंग लिखा है, लेकिन यहाँ पर निंदनीय कहीं नहीं लिखा हुआ है। तो इस तरह क्वेश्चन कभी भी इंग्लिश को जरूर पढ़ लेना चाहिए, ठीक है। अधिकतर एग्जाम में जब आप एग्जाम हॉल में बैठे हैं तो हिंदी इंग्लिश दोनों पढ़े, जरा सा अगर समझ में नहीं आए तो इंग्लिश जरूर पढ़ें, क्योंकि इंग्लिश वाला ही मान्य होता है। अगर क्वेश्चन हिंदी वाला लिखा है उसमें गलत हो गया, आपका आंसर भी गलत हो गया, रिजल्ट गड़बड़ हो गया, आप कंप्लेन करेंगे कि क्वेश्चन गलत था, तो आपको आएगा वहाँ पर कि नहीं, वहाँ पर इंग्लिश में जो लिखा था एकदम बिल्कुल सही था, क्योंकि इंग्लिश वाला ही मान्य होता है, ठीक है। तो लिखा है condemning thickness of composite brake block of coaches, ठीक है। कंपोजिट ब्रेक ब्लॉक का कोच का कंडेमिंग कितना होता है, लेकिन यहाँ पर देखिए नहीं लिखा हुआ है कि के टाइप या एल टाइप या सी टाइप, सी आई टाइप, ठीक है। तो हम उन्हें ऊपर भी बताया है कि देखिए ये जो दिया है इसमें हम फिर से बता देते हैं, के टाइप का बारह एम एम होता है, एल टाइप का दस एम एम होता है, और सी आई टाइप मतलब कास्ट आयरन का यहाँ जो है बीस एम एम होता है कंडमिंग साइज, ठीक है। अर्थात जब ब्रेक ब्लॉक जो है घिस कर रह जाए, शेष बच जाए या कंडमिंग साइज जैसे भी क्वेश्चन आ जाए तो उसको क्लियर करेंगे। यानी ये जो हो गया K type, L type, C I type या कंडमिंग साइज हो गया, ठीक है। आप तो समझ रहे हैं, विशेष आगे वीडियो लंबा होने वाला है क्योंकि मैं पूरे डिटेल में बताने वाला हूं। आगे क्वेश्चन ज़्यादा समय ना बर्बाद करें। पैंतालीस में क्या कह रहा है कि एक्सप्रेस ट्रेन में नवीकरण के दौरान पिन और बुश के बीच अधिकतम स्वीकार्य मतलब परमिसिबल निकासी मतलब क्लियरेंस कितना मतलब कि होना चाहिए, ठीक है। तो यह जो है जीरो पॉइंट सात पाँच होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़िए, कह रहा है कि सोलह दशमलव दो पाँच टन बोगी वाले कोच के लिए ब्लैक, ब्लैक समायोजन का ए आयाम कितना होता है। देखिए बहुत ही इसमें फिर आप लोग कंफ्यूज करते हैं, ठीक है। कैसे कंफ्यूज करते हैं हम बता रहे हैं आपको। कंफ्यूज कैसे आप लोग करते हैं तो वो हमको कैसे पता चलता है, क्योंकि बहुत सारा जो है कमेंट जो है हमारे पास आने लगता है, बहुत सारा मतलब लोग मैसेज करते हैं व्हाट्सएप पर कि हाँ सर ये क्वेश्चन का आंसर कैसे होगा, क्या होगा, हम कंफ्यूज कर गए, इससे हमको पता चल जाता है। चलिए तो हम यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर सूर्य दशमलव मतलब कि पच्चीस टू फाइव दिया हुआ है, इसका मतलब हो गया कि यह एसी के बारे में मैं बात कर रहा है, ठीक है। अब एसी में देखिए, अब एसी में राजधानी भी होता है, मेल एक्सप्रेस भी होता है, तो फिर एसी के लिए भी अलग-अलग हो जाता है, ठीक है, जहां पर अधिकतर आप लोग कंफ्यूज करते हैं, इसीलिए हमको यह बताना पड़ रहा है, ठीक है। तो हमको यह बताना है कि यहाँ पर अगर एसी रहता है, इसमें राजधानी शताब्दी अगर इस तरह का कुछ नहीं जुड़ा हुआ है, केवल एसी लिखता है, अर्थात मेल एक्सप्रेस के लिए, मेल एक्सप्रेस के लिए कितना होगा, इस तरह अगर क्वेश्चन आ जाए, या केवल एसी लिखा रहे तो उसके लिए ए आयाम यानी ए डायमेंशन कितना होता है, तो बाईस प्लस माइनस टू जीरो, ठीक है, प्लस माइनस टू जीरो, ठीक है। लेकिन इसी एसी में ही अगर राजधानी, शताब्दी, जुरंतो जो हाई स्पीड कोच है, ठीक है ना, एक टू में अगर जाने तो जो हाई स्पीड कोच है उन लोगों के लिए कंडीशन अलग हो जाता है, ठीक है ना। तो उसमें हो जाता है बाईस, बाईस प्लस माइनस फोर जीरो। देखिए इसी में कंडीशन में एसी तो ये भी है, ठीक है ना, दोनों तो एसी ही है, लेकिन अंतर हो जाता है कि टू जीरो और फोर जीरो में, क्योंकि आप लोग कमेंट करते हैं कि नहीं सर टू जीरो होता है, जब हम मैं टू जीरो बताऊंगा तो बताइएगा कि नहीं सर फोर जीरो होता है, ठीक है। तो आप ध्यान में रखेंगे कि मेल एक्सप्रेस वाला जितना भी केवल एसी लिखा रहेगा या मेल एक्सप्रेस के लिए बाईस प्लस, प्लस माइनस टू जीरो और राजधानी शताब्दी के लिए यह हो जाता है बाईस प्लस माइनस फोर जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए तो एसी की बात किया, अब हम चलेंगे नॉन एसी, ठीक है। नॉन एसी, नॉन एसी अर्थात यहाँ पर जैसे सोलह दशमलव टू फाइव टन लिखा था तो तेरह टन वाले के लिए यानी नॉन एसी के लिए कितना हो जाता है, तो यह हो जाता है सोलह प्लस माइनस टू जीरो, ठीक है। तो इस ध्यान में रखिएगा, ये हो गया मतलब ए डायमेंशन, ठीक है, ए डायमेंशन याद रखेंगे, ठीक है, ए डायमेंशन। अब, अब हम चलते हैं ई डायमेंशन, ठीक है। अब इस जितना भी हमने बताया इस सभी के लिए ई डायमेंशन बराबर होता है, ई डायमेंशन जो है सबके लिए बराबर होता है। कितना होता है, तो तीन सौ पचहत्तर प्लस माइनस टू फाइव यानी पच्चीस एम एम।
ठीक है, 375 प्लस माइनस मतलब 25। अब देखिए यहाँ पर प्लस माइनस लिखा है, सब में प्लस माइनस लिखा हुआ है। प्लस माइनस का मतलब यह हो जाता है कि जैसे 375, आपको कहीं कहीं यह क्वेश्चन मिल जाता है, इसीलिए हमको बताना पड़ रहा है कि 375 के जगह पर कहीं 400 लिख देता है, ई डायमेंशन 400, कहीं कहीं ज़्यादातर नहीं मिलता है, कहीं कहीं लिख देगा ई डायमेंशन 350। अब आप कहेंगे ना हम तो 375 होता है, कहीं ऑप्शन में तो है ही नहीं, हम क्या लगाएं, टिक मार्क करें, ठीक है। तो यह ध्यान देने योग्य बात है कि यहाँ पर लिखता है 375 प्लस माइनस 25, ठीक है, यानी 25 प्लस भी हो सकता है, प्लस माइनस भी हो सकता है, 375 यानी 350 भी हो सकता है, 400 भी हो सकता है, लेकिन आपको जो है 375 ही अधिकतर आता है, इसको ध्यान में रखेंगे। यानी ई डायमेंशन सभी के लिए, एसी नॉन एसी हो, मेल एक्सप्रेस, राजधानी, शताब्दी, सभी के लिए जो है 375 ही होता है, ठीक है। तो इसको आप कॉपी में लिख लेंगे, ठीक है, ए डायमेंशन, ई डायमेंशन, ठीक है ना। अब इसी में हम अब बता दें मालगाड़ी के लिए कंडीशन कुछ अलग हो जाता है, ठीक है ना, मालगाड़ी के लिए तो ज़्यादातर जो क्वेश्चन आता है उसके बारे में मैं बता देता हूँ। मालगाड़ी जो ज़्यादातर क्वेश्चन आता है, ज़्यादा समुद्र में तैरने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब जी हम डायरेक्ट हम लिखते हैं कैसनव, कैसनव के मतलब कैसनव बोगी जिस, जिसमें जिसमें जो लगता है उसके लिए, ठीक है। जैसे कैसनव हम लिख दिया, आप जैसे हम लिखते हैं लिख लीजिए कॉपी में, यहाँ पर लिख दीजिए कैसनव, हम शॉर्ट में लिखते हैं, आप लिखते रहिएगा, ठीक है। कैसनव B L C, B L C, ठीक है, और बॉक्सन बी ओ एक्स एन, ठीक है, तीन गो का ज्यादातर आता है, ठीक है। <clears throat> सॉरी, तो क्या बोलते हैं, तो इस सब का जो है ये डायमेंशन जो है बहुत ज्यादातर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। तो इसका हो जाता है 70 प्लस माइनस मतलब टू जीरो, ठीक है, टू जीरो, ठीक है। और क्या बोलते हैं, अब ई डायमेंशन बाद में लिखेंगे, ठीक है। और क्या बोलते हैं, हम लिख देते हैं आगे में, एक नंबर में हो गया मालगाड़ी के लिए, दो नंबर में लिख दीजिए B O B R N, Bobrn, B O B R N, ठीक है, बोबरेन, ठीक है। तो इसका जो है, इसका जो है ये डायमेंशन जो है 27 प्लस माइनस टू जीरो, ठीक है। और ये ज़्यादातर यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, इसी से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ये तो हो गया ए डायमेंशन, ठीक है। और ये सभी के लिए, ये सभी के लिए ई डायमेंशन जो है यहाँ पर हम लिख देते हैं 575 प्लस माइनस 25, ठीक है। इस सभी के लिए ये क्या है, ई डायमेंशन, ठीक है। इस सभी के लिए ई डायमेंशन 575 प्लस माइनस 25। ऊपर भी हमने समझाया कि प्लस माइनस 25 का मतलब प्लस 25 भी हो सकता है, माइनस भी 25 हो सकता है, ठीक है। तो जो ज़्यादातर क्वेश्चन रिपीट होते हैं और ये डायमेंशन में आप लोग ज़्यादा कंफ्यूज कर जाते हैं, जो आपको हमने क्लियर किया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि विभाजन पिन और कोटर स्नो स्टोव किस कोण पर विभाजित किए जाते हैं। जो रटने वाला क्वेश्चन है आप रट लेंगे, जहां पर एक क्वेश्चन पर चार चार पांच क्वेश्चन रहता है और वहां पर कंफ्यूज करने की संभावना जहां ज़्यादा रहेगा वहां हम खुद ही क्लियर कर देंगे। जैसे कि यह रटने वाला क्वेश्चन है, आप रट लेंगे। यह डी होता है पैंतालीस डिग्री पर, मतलब यह कोण पर विभाजित होता है। आगे बढ़ते हैं उनचास में, मेल एक्सप्रेस ट्रेन में ओसीबी के पीओएच अधिकता क्या है। देखिए इसमें आप लोग ज़्यादा कंफ्यूज, ओसीबी अब देख कहीं होता है चौबीस, कहीं होता है चौबीस मंथ, कहीं होता है नौ, बारह, ठीक है, अठारह, इसमें ज़्यादा आप कंफ्यूज करते हैं। इसको मैं पूरा डिटेल रूप से मैं बताऊंगा, ध्यान मतलब दीजिएगा। तो इसको समझने के लिए सबसे पहले आपको क्या बोलते हैं, शेड्यूल को जो है बात देखिए, यह क्वेश्चन जो है ICF के हैं, क्वेश्चन जो है ICF का, LHB का या नहीं, LHB में तो D one D two D three सब होता है, उसमें ओसीबी नहीं होता है, ठीक है। तो पहले आप ओसीबी का फुल फॉर्म जान लीजिए, ठीक है, other coaching vehicles, other coaching vehicles, ठीक है, ये अदर प्रकार का कि अन्य प्रकार का यह कोच है। तो अदर कोचिंग में कौन कौन सा आता है मैं सारे डिटेल में मैं बताऊंगा। पहले आप शेड्यूल के बारे में जान लीजिए, तब मैं क्वेश्चन पर आऊंगा, तब जाकर के आपके दिमाग में पूरी तरह फिट हो जाएगा मेरे भाई, ठीक है। तो एक नंबर में आप लिखिए ICF के लिए होता है, एक नंबर में होता है ट्रिप शेड्यूल। क्या होता है, आप, मैं उतना स्क्रीन पर नहीं लिख पाऊंगा, आप लोग मेरे आवाज को सुनकर लिखेंगे, ठीक है। ट्रिप्ट, ट्रिप शेड्यूल, ठीक है, ट्रिप शेड्यूल आप लोग लिख लीजिएगा मेरे भाई, ठीक है। तो ट्रिप शेड्यूल का ये होता है आफ्टर, आफ्टर एवरी ट्रिप, ठीक है, आफ्टर एवरी ट्रिप यानी प्रत्येक खेप यानी प्रत्येक चक्कर पर यह जांच होता है, एवरी ट्रिप एक नंबर में होता है। दूसरा नंबर में होता है ICF के लिए schedule A, schedule A, A schedule कितना दिन पर होता है ICF के लिए, यह हो जाता है तीस दिन, तीस दिन प्लस माइनस थ्री डे, ठीक है, थ्री डे। और उसके बाद होता है बी शेड्यूल, यानी तीन नंबर में होता है बी शेड्यूल, ठीक है। तो बी शेड्यूल कितना दिन पर होता है, तो यह हो जाता है तीन, तीन माह, ठीक है, तीन माह प्लस माइनस सात दिन, ठीक है। और चार नंबर में लिखेंगे आ, क्या बोलते हैं उसको, ए बी सी शेड्यूल, ठीक है, सी शेड्यूल, मेरे आवाज को सुनकर लिखेंगे, मेरे लिखावट पर ध्यान नहीं देंगे, सी शेड्यूल, ठीक है। तो सी शेड्यूल जो है यह हो जाता है छः माह प्लस माइनस पंद्रह दिन, ठीक है। अब चलिए अब समझिए, देखिए अब ट्रिप शेड्यूल जो होता है आफ्टर एवरी ट्रिप यानी प्रत्येक खेप में होगा, और उसके बाद में होता है ए शेड्यूल, ठीक है। तो ए शेड्यूल जो होता है तीस दिन, यहाँ पर देखिए डे लिखे हुए हैं, ठीक है, तीस दिन प्लस माइनस तीन दिन होता है। और क्या बोलते हैं बी शेड्यूल, खांसी थोड़ा हो गया है, चलिए कोई बात नहीं।
बी शेड्यूल जो है तीन माह प्लस माइनस सात दिन होता है, सी शेड्यूल छः महीना प्लस माइनस पंद्रह दिन होता है, ठीक है। अब इसमें ध्यान देने जोग बात क्या है कि यह जो है तीस दिन तीन माह छह माह तो सबको याद रहता है, लेकिन यहाँ पर तीन सात पंद्रह यही कंफ्यूज कर जाता है, ठीक है। तो देखिए तीस दिन वाला होगा उसमें तीन दिन होगा, जब तीन माह आ गया क्वार्टरली तो उसमें सात दिन हो जाएगा, और छह महीना जिसमें आएगा उसमें पंद्रह दिन हो जाएगा। तो तीन सात पंद्रह, तीस दिन, तीन माह छह माह, इस तरह याद रखेंगे तो आपको याद रहेगा, ठीक है। देखिए हमको क्या समझाना है ओसीबी के बारे में, लेकिन मैं ऊपर से आ रहा हूँ, ठीक है, पूरा एकदम दिमाग में फिट, इसको कॉपी में नोट कर लेंगे, तब आगे आपको हम बोलेंगे, क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो अब इसके बाद जब मैंने शेड्यूल तो लिख दिया एबीसी तक, ठीक है, अब इसके बाद में आता है बारी आईओएच का, आईओएच का मतलब कि इंटरमीडिएट ओवर हॉलिंग, ठीक है। तो इंटरमीडिएट ओवर हॉलिंग जो है देखिए दो कंडीशन में होता है, एक होता है नौ महीना नौ माह, ठीक है, प्लस माइनस तीन दिन, ठीक है, तीन दिन, यहाँ पर हम केवल डी लिख देते हैं, डे आप समझ जाइएगा, ठीक है, तीन दिन, ये क्या होता है आईयूएच, ठीक है, और दो नंबर में एक आईयूएच होता है आपको बारह माह, हम सब लिखेंगे, घबराइएगा नहीं, बारह माह प्लस माइनस तीस होता है इसमें, तीस दिन, ठीक है। अब चलिए, अब देखिए, अब यहाँ पर आ गया नौ महीना, अब यहाँ पर पीओएच भी हम लिख देते हैं। देखिए जिसका आईयूएच नौ माह पर होगा उसका पीओएच कितना दिन पर होगा, पीओएच अठारह महीना पर होगा। जिसका आईयूएच बारह महीना पर होगा उसका पीओएच कितना दिन पर हो जाएगा, चौबीस महीना पर हो जाएगा, ठीक है, चौबीस माह पर, ठीक है। अब यहाँ ध्यान देने जोग बात है कि अठारह चौबीस और यहाँ पर देखिए चार को लिख दिया, नौ अठारह बारह चौबीस, तो कैसे होता है, तो देखिए ये आयु आईयूएच और पीओएच मैंने इधर लिखा है मेरे भाई, समझ जाइएगा। तो जो जनरली, जनरली आप जानते हैं कि सभी मेल एक्सप्रेस या सभी के लिए जो है आईयूएच नौ महीना पर होता है, पीयूएच अठारह महीना पर होता है। तो बारह और चौबीस कहाँ से आ गया, तो जैसे कि आपके क्वेश्चन में आया है कि ओसीबी, ठीक है, तो अब हम यहाँ पर लिखेंगे ओसीबी और न्यू एन ई डब्ल्यू, ठीक है, यानी ओसीबी हो या न्यूली बेल्ट हो, ओसीबी या न्यूली बेल्ट, यानी जो नया कोच होगा या ओसीबी होगा उसका जो है, यानी क्वेश्चन आता है कि जो नया, आगे क्वेश्चन मिलेगा, देखिएगा आगे क्वेश्चन मिलेगा, तो जो नया कोच होगा उसका प्रथम पीओएच कितना दिन में होगा, तो यह जो है प्रथम पीओएच अगर पूछता है तो चौबीस माह, प्रथम आईओएच पूछता है तो बारह माह, चाहे ओसीबी अगर पूछे कि अदर कोचिंग व्हीकल्स जो होता है ओसीबी, उसका भी आईओएच बारह माह, पीओएच चौबीस माह होता है, ठीक है, जो ओसीबी रहेगा या न्यूली बेल्ट रहेगा। अब हमको लगता है कि यह क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है।
तो हमने शेड्यूल से नीचे तक हम आपको कंफर्म करने का हमने प्रयास किया, ठीक है। अब इस पर सवाल उठ जाता है कि न्यूली बिल्ड तो आप जानते हैं कि कोई भी कोच नया बनता है वो नया कोच है, उसका तो आई ओ एच बारह महीना और पी ओ एच चौबीस महीना पर होगा, लेकिन ओ सी बी कौन सा कोच है मेरे भाई, ये इसको समझना जरूरी है। ओ सी बी के अंतर्गत कौन कौन से कोच आते हैं इसको समझना आपको जरूरी है, ठीक है। तो आप मेरे आवाज को सुनकर लिखेंगे, मैं उतना स्क्रीन पर नहीं लिख पाऊंगा, ठीक है। तो लिखिए नया कोच और अदर अर्थात ओ सी बी में कौन कौन से कोच आते हैं यह लिखिए। तो देखिए ओ सी बी में कौन कौन से, पार्सल वैन, पार्सल वैन लिख करके इस तरह कोमा दे दीजिएगा, ठीक है। Parcel van, brake van, brake van लिख करके आप कोमा दे दीजिएगा। उसके बाद में एक होता है सैलून वैन, ठीक है, सैलून कार या सैलून वैन, ठीक है। तो सैलून कार ही लिख दीजिए, सैलून कार, फिर आप कोमा दे दीजिए, फिर लिख दीजिए इंस्पेक्शन कार, इंस्पेक्शन कार जो आर ए जिसका ट्रांसपोर्टेशन कोड होता है, इंस्पेक्शन कैरिज या इंस्पेक्शन कार जो भी लिखना है लिखिए। तो इंस्पेक्शन फिर कोमा दे दीजिए। उसके बाद में होता है पावर कार, ठीक है, जिसमें जनरेटर वगैरह आता है, ठीक है, डब्ल्यू सी बी, ठीक है, पावर कार। एक होता है पेंट्री कार जिसमें खाना वाना पकता है, ठीक है, पेंट्री कार। उसके बाद में होता है चेयर कार, सीजेड जिसका होता है, ठीक है। तो इस प्रकार के ये जितना भी ये कोच हमने अभी मैंने बताया ये सब जो है ओसीबी यानी अदर कोचिंग व्हीकल्स के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो इस सभी का जो है आईओएच जो होता है, आईओएच जो है बारह महीना पर होता है और पीओएच जो है चौबीस महीना पर होता है, ठीक है। और फिर से मतलब आप समझ जाइए कि अदर कोचिंग व्हीकल ओबीसी, ओबीसी कर रहे हैं, ओसीबी के अंतर्गत कौन कौन सा आता है, तो parcel van, brake van, saloon car, inspection car, power car, pantry car, chair car, इस सब जो है ओसीबी के अंतर्गत आते हैं, अदर कोचिंग व्हीकल्स। इस सभी का पीओएच जो है चौबीस महीना पर होता है, आईओएच बारह महीना पर होता है, ठीक है। इसको तो आप लिख लिए। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं हाई स्पीड कोच की तरफ, ठीक है। अब देखिए आगे अगला पॉइंट लिखिए कि राजधानी, शताब्दी, गरीब रथ, मेल एक्सप्रेस, इन सभी कोचों का आईओएच नौ महीना पर और पीओएच अठारह महीना पर होता है, ठीक है। राजधानी, शताब्दी, गरीब रथ, मेल एक्सप्रेस, इन सभी कोचों का आईओएच नौ महीना पर होता है और पीओएच जो है मतलब अठारह महीना पर होता है, ठीक है। आप लिख लिए दूसरा पॉइंट। अब तीसरा पॉइंट में आप लिखेंगे कि अब आईओएच कहाँ कहाँ होता है, पीओएच कहाँ होता है, इसके बारे में। आईओएच कहाँ होता है तो डिपो में होता है। आईओएच कहाँ होता है, डिपो में होता है। और पीओएच कहाँ होता है, वर्कशॉप में होता है। आईओएच डिपो में होता है और, उम, पीओएच वर्कशॉप में होता है। लेकिन हाई स्पीड वाले का कंडीशन कुछ अलग है। ऐसे जनरली आप ध्यान में रखिए कि आईओएच डिपो में होता है, पीओएच वर्कशॉप में होता है, लेकिन राजधानी लिखिएगा, राजधानी, शताब्दी, गरीब रथ, इन सभी का आईओएच वर्कशॉप में होता है, ठीक है। ऐसे जनरली आईओएच कहाँ होता है? डिपो में। पीओएच कहाँ होता है? वर्कशॉप में। लेकिन कुछ ऐसा गाड़ी है जिसका आईओएच पीओएच दोनों वर्कशॉप में ही होता है। कौन कौन सा गाड़ी है? तो जो हाई स्पीड कोच है, राजधानी, शताब्दी, गरीब रथ, ये सब जो है आईओएच जो है आ, क्या बोलते हैं, आईओएच पीओएच दोनों वर्कशॉप में होता है। हमको जहां तक लगता है कि आप पूरी तरह डिटेल रूप से समझ गए होंगे मेरे भाई, ठीक है। अब आप लोग को जो है फिर मैं और भी अब LHB के बारे में मैं बताने लगूं तो बहुत ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा, आप जानते हैं। इस ऐसे ही हम सुना देते हैं जल्दी जल्दी। ट्रिप LHB के लिए यहाँ पर हम लिख देते हैं LHB, आप लिखना हो तो लिख लीजिएगा। ट्रिप शेड्यूल जो है इसमें भी एक नंबर में होता है ट्रिप शेड्यूल, यानी आफ्टर एवरी ट्रिप। उसके बाद में होता है डी टू, यानी मंथली शेड्यूल उसको कहा जाता है, तो तीस दिन प्लस माइनस तीन दिन होता है। उसके बाद होता है हाफ ईयरली, अर्थात डी थ्री, यानी छः महीना प्लस माइनस पंद्रह दिन हो जाता है। उसके बाद आता है एस एस वन, डेढ़ डेढ़ साल या छः लाख किलोमीटर, एस एस टू तीन साल या बारह लाख किलोमीटर, एस एस थ्री छः ईयर या चौबीस लाख किलोमीटर, ठीक है। यानी ईयर की बात करें S S one, S S two, S S three तो डेढ़ तीन छः किलोमीटर की बात करूँ S S one, S S two, S S three का तो छः बारह चौबीस, इस तरह करके आप याद रखिएगा। कितना मैं लिखूंगा वीडियो बहुत लंबे हो जाते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आपको ओसीबी का मिल गया होगा। मेल एक्सप्रेस ट्रेन के लिए ओसीबी का पीयूएच कितना होता है, तो यहाँ ओसीबी आ गया, अदर कोचिंग व्हीकल्स, तो इसके लिए आपको थोड़ा पेंसिल मैं ले लूँ। मेल एक्सप्रेस, देखिए यहाँ पर मेल एक्सप्रेस लिखा है, ठीक है। तो इसके लिए जो है कितना दिन पर हो जाएगा, देखिए यहाँ पर मेल एक्सप्रेस लिखा है, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा आपको आ, मेल एक्सप्रेस के लिए अठारह महीना, ठीक है, अठारह महीना। तो कहने का मतलब यह है कि हम मैंने ऊपर पूरी तरह समझा दिया है। चौबीस ओसीबी में जो है थोड़ा सा यहाँ पर हमको देखिए फिर से मैं बताने लगूँ, ज़्यादा वीडियो लंबे हो जाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा ऑप्शन इधर इसमें इधर उधर दिया है, ठीक है। तो ओसीबी के लिए हम डायरेक्ट लिखते हैं, ओसीबी के लिए पी पीयूएच जो है, पीयूएच चौबीस महीना, आईओएच आई आईओएच आईओएच जो है बारह महीना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर लिखिए मेल एक्सप्रेस ट्रेनों को चलने वाले नौ निर्मित, देखिए यहाँ पर आ गया नौ निर्मित ICF कोच का पहला पीओएच, पहला आईओएच कितने दिन पर होता है। देखिए नौ निर्मित है यहाँ पर, अभी हमने बताया, तो उसका आईओएच जो है बारह महीना पर होगा, ठीक है। पचास नंबर में।
हो गया। अब आगे हम क्वेश्चन चलते हैं इक्यावन नंबर में, ठीक है। इक्यावन नंबर में, इक्यावन नंबर में क्या कह रहा है कि बाईस एन एल बी, देखिए बाईस एन एल बी आया, हम इस पर यह कहेंगे कि वैगन वाला वी वी आई जो मैंने पार्ट वन का जो मैंने पीडीएफ सबको दिया है या वीडियो मैंने बनाया है, उसमें जाकर के बहुत तरह का वैगन का मैंने डिटेल दिया है। देखिए वीडियो कितना लंबा हो जा रहा है, उस पीडीएफ को जाकर पढ़ेंगे या वीडियो को देखेंगे, बहुत अच्छी तरीके से बताया गया है। तो बाईस एन एल बी और भी है सारा कैसनो बोगी, उसके बारे में देखिए। तो कैसनो बोगियों पर साइड फ्रेम और एडाप्टर के बीच स्वीकार्य अनुदैर्ध्य निकासी मतलब क्लियरेंस कितना होता है, यह क्वेश्चन आपसे किया है। तो बारह टू अठारह एम एम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए ईएम पैड मतलब इलास्टोमेरिक पैड, ईएम पैड का मतलब इलास्टोमेरिक पैड का निंदनीय यानी कंडमिंग साइज पूछ रहा है, ठीक है। तो यह होता है बयालीस एम एम। इसमें बहुत ज़्यादा यह क्वेश्चन रिपीट होता है मेरे भाई, बीएम क्वेश्चन अर्थात बोर्ड मॉडल यह क्वेश्चन है, इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। ज़्यादातर निंदनीय ही पूछा जाता है, ठीक है। सौ पीसू और क्या बोलते हैं उसको न्यू, तो न्यू जो है लगभग चौवालीस दशमलव कुछ होता है, इसको पैंतालीस चौवालीस ही लिखिए। और अ, क्या बोलता है, एक सौ पीसू होता है, ठीक है। तो सौ पीसू जो है तैंतालीस दशमलव टू फाइव या इस टाइप से कुछ होता है, तैंतालीस। लेकिन यह क्वेश्चन ज़्यादातर नहीं पूछा जाता है, यह जो है ज़्यादातर कंडमिंग ही पूछा जाता है, इसको ध्यान में आप रखेंगे, ठीक है। अब कह रहा है सीसी पैड, देखिए सीसी पैड जो है क्या बोलते हैं, जो मतलब मालगाड़ी वैगन कारखाने में जो होंगे उनको विशेष रूप से दिखाई देता होगा सीसी पैड। सीसी पैड जो है इस टाइप से जो है इसी टाइप से मतलब कि बना रहता है, इस पर गाड़ी का वजन रहता है, ठीक है ना। तो सीसी पैड के या निंदनीय जो है पूछ रहा है, ज़्यादातर निंदनीय ही पूछता है, ठीक है। तो इसका आंसर जो है एक सौ पाँच एम एम हो जाएगा कंडमिंग साइज, ठीक है, सीसी पैड का ध्यान में रखेंगे। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, रटने वाली क्वेश्चन है चौवन नंबर में। एसी कोच के अंडर स्लैंग टैंक की न्यूनतम वायु दाब कितना होता है। देखिए यह जो है पानी की वाटर टैंक की यह बात किया हुआ है कि एसी कोच के अंडर स्लैंग जो अंडर फ्रेम में जो पानी की टंकी होता है उसका वायु दाब कितना होता है, ठीक है, इसका यह क्वेश्चन किया हुआ है। तो यह हो जाता है जीरो पॉइंट तीन पाँच के जी पर सी एम स्क्वायर, ठीक है, ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, इसमें जो है थोड़ा सा तिरपन में गड़बड़ हो गया है, ठीक है, फिर से मैं बता देता हूँ।
तिरपन का सीसी पैड का, सीसी पैड का जो होता है एक सौ नौ एम एम होता है, निंदनीय ऊंचाई एक सौ नौ एम एम, ठीक, एक सौ नौ एम एम, यह गलत थोड़ा सा बता दिया गया था, ठीक है। अभी ध्यान में आया है, थोड़ा सा मिस हो ही जाता है कभी कभी, जान ही रहा है, थोड़ा सा मिस हो जाए कमेंट बहुत सारा आने लगता है, ठीक है ना। मान लेते हैं कि तो जो एग्जाम लेते हैं आप लोग, जो एग्जाम देते हैं क्या बोलते हैं परीक्षा में, उसमें भी ये क्वेश्चन एक आध गलत हो जाए, बड़े बड़े अधिकारी लोग बैठकर वहाँ पर सेट करते हैं। इसी तरह गलती जो है एक आध मिस हो जाता है, आप खुद समझना चाहिए आपको, बहुत सारा कमेंट आने लगता है। तो इसका हो जाएगा सीसी पैड का निंदनीय आपको एक दशमलव एक सौ नौ एम एम, ठीक है, तिरपन का। अब चौवन में हम चलते हैं, चौवन तो आपको हम बता ही दिए, चौवन का आपको बी नंबर हो जाएगा जीरो पॉइंट तीन पाँच के जी, ठीक है। पचपन में हम चलेंगे, खांसी उसी हो गया, थोड़ा तबीयत भी ठीक नहीं है, मैं उतना नहीं बोल पा रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। पचपन में किस तापमान के बाद एक्सल बॉक्स को हॉट बॉक्स के माना जाएगा। देखिए इसमें जो है आप लोग जो है ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हॉट बॉक्स माना जाएगा तो 80 डिग्री इसका आंसर होगा, ठीक है, 80 डिग्री। देखिए इसमें कई तरह के कंडीशन के मतलब आ जाता है। देखिए ज़्यादा बोलूँगा खांसी होने लगेगा, फिर भी मैं आराम आराम से बता दूंगा। तो अगर इस तरह का क्वेश्चन आए कि हॉट बॉक्स क्या लिखा है, किस तापमान के बाद एक्सल बॉक्स को हॉट बॉक्स माना जाएगा, कितना तापमान के बाद, एक लाइन में अगर आपका क्वेश्चन इस टाइप के आ जाए तो 80 डिग्री, ठीक है। लेकिन इसमें जो है बहुत सारा कंडीशन होता है, ठीक है। हम पहले हम ICF में चलेंगे, ठीक है। इसी तरह जैसे ये लिखा है कि किस तापमान के बाद एक्सल बॉक्स को हॉट बॉक्स माना जाता है, इसी आधार पर एक और क्वेश्चन आ जाता है कि एक ही एक्सल पर, ये सब जो है ICF का क्वेश्चन है, एक ही एक्सल पर, एक ही एक्सल पर दोनों बेयरिंग का तापमान, जैसे मान लीजिए एक एक्सल है, यहाँ बेयरिंग यहाँ बेयरिंग लगा हुआ है, तो एक ही एक्सल पर बेयरिंग के तापमान में अंतर इतना से अधिक नहीं होना चाहिए, तो 15 डिग्री, 15 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए दोनों बेयरिंग के तापमान में अंतर एक ही एक्सल पर, ठीक है। इस तरह हो गया। लेकिन इसके बारे में हम डिटेल रूप से आपको हम बताएंगे। देखिए फिर से समझ लीजिए, अगर एक लाइन में क्वेश्चन आ जाए कि किस तापमान के बाद एक्सल बॉक्स को हॉट बॉक्स माना जाएगा तो 80 डिग्री। एक लाइन में अगर आ जाए कि एक ही एक्सल पर दोनों बेयरिंग के तापमान में कितना डिग्री तापमान से अधिक नहीं होना चाहिए तो 15 डिग्री, ठीक। ये तो समझ गए आप। अब हम चलेंगे पूरा डिटेल रूप में, ठीक है। ICF में, ICF में ध्यान दीजिएगा, आप कॉपी कलम भी लिख लेंगे, वीडियो को रोक रोक करके उसके स्पीड आप कम कर दीजिएगा। वहाँ पर ऊपर दाहिने साइड जो थ्री बिंदु दिखाई देता है वहाँ से स्पीड कम कर लीजिए अगर ज़्यादा आपको लग रहा है तो। ICF के लिए ध्यान दीजिए, कॉपी कलम रेडी, लिखिए। अगर 10 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान रहता है, अगर बेयरिंग के तापमान जो है 10 डिग्री सेंटीग्रेड अगर रहता है तो हम कोई एक्शन नहीं लेंगे। लिखिए, कोई एक्शन नहीं लेंगे। लेकिन जब 10 डिग्री से 15 डिग्री तापमान होगा तो अगले C&W को सूचित करेंगे। अगले C&W को हम सूचित कर देंगे कि कॉपी कलम, कॉपी क्या बोलते हैं, कलम को रोकिए, समझिए पहले कि जब 10 से 15 डिग्री बेयरिंग का तापमान मतलब रहेगा तो हम कोई मतलब देखिए 10 डिग्री तक तो हम कोई एक्शन नहीं लेंगे, 10 से 15 डिग्री तक है तो भी हम गाड़ी को चलने देंगे, गाड़ी को रोकेंगे नहीं, लेकिन अगले C&W को हम सूचित कर देंगे कि इस गाड़ी का यह बेयरिंग का तापमान इतना से इतना डिग्री तक हो गया है, आप फिर से जांच कर लीजिएगा। ठीक, फिर अब कलम उठाइए, लिखना शुरू कीजिए। जब 16 डिग्री से 20 डिग्री के तापमान, जब इसके जब मतलब दोनों बेयरिंग के तापमान में अंतर 15 के बाद हम क्रॉस कर गए, 16 डिग्री से 20 डिग्री के बीच अगर अंतर आता है तो हम C&W जहां इसका जांच हुआ था वहां से स्टाफ को बुलाएंगे और हम दिखाएंगे कि इस बेयरिंग का तापमान 16 से 20 डिग्री है, जबकि आपको बोला गया था कि आप 15 डिग्री तक ही रहे तो सूचित करेंगे, लेकिन यहाँ पर यह बेयरिंग जो है 16 से 20 डिग्री तक हो गया है, तो उनको बुलाकर हम दिखवाएंगे, जांच करवाएंगे, मतलब पूछ पड़ताल जो भी है हम करेंगे। ठीक, आगे हम चलते हैं। जब 20 डिग्री से 20 डिग्री सेंटीग्रेड से जब बेयरिंग के तापमान में अंतर जब अधिक हो जाए तो हम इस गाड़ी को हम काटकर अलग कर देंगे या उस बोगी को काटकर अलग कर देंगे, अर्थात ऑप्शन में रहता है कि आइसोलेट कर देंगे, यानी उसको अलग कर देंगे। ठीक, आप समझ गए, तीनों पॉइंट आप समझ गए, तीन को पॉइंट था इसमें। फिर से आप समझ लीजिए, मैं एक बार फिर से बोल देता हूं, फिर से ध्यान दीजिएगा। अगर 10 डिग्री सेंटीग्रेड ताप रहता है तो हम कोई एक्शन नहीं लेंगे। जब 15 डिग्री 10 से 15 डिग्री तापमान रहेगा तो अगले C&W को सूचित करेंगे। जब 16 से 20 डिग्री तापमान में जब अंतर रहेगा तो हम C&W जहां से इसका जांच हुआ है वहां से स्टाफ को बुलाकर हम दिखवाएंगे। अगर 20 डिग्री से ज़्यादा है तो उस कोच को हम आइसोलेट कर देंगे, अर्थात अलग कर देंगे। तो ये हो गया कोचिंग के लिए, यह कंडीशन हो गया। ठीक, अब हम चलते हैं गुड्स के लिए। ठीक है, यानी मालगाड़ी के लिए या गुड्स के लिए। अब इसमें भी तीन कंडीशन होता है। देखिए फिर अब अलग अलग हम बताते हैं तो बहुत ज़्यादा वीडियो लंबा हो रहा है, हम लिखेंगे तो आप मेरी आवाज़ को सुनकर लिख लेंगे, ठीक है। वीडियो को रोक रोक करके थोड़ा स्पीड कम करके देखिए, इसमें भी तीन कंडीशन होता है, ठीक। जैसे एक नंबर में लिखिए फर्स्ट बाय कंडीशन में कि अगर 60 से पैंसठ डिग्री, 60 से पैंसठ डिग्री अगर के बीच अगर रहता है अगर बेयरिंग के तापमान, ठीक है, तो इसके इस केस में नेक्स्ट टी एक्स, चलिए ठीक से फिर से एक नंबर में 60 से पैंसठ डिग्री के बीच होता है तो नेक्स्ट सी एन डब्ल्यू आएगा, वहां अच्छे से चेक किया जाएगा, ठीक। 60 से पैंसठ डिग्री तक रहेगा, तब नेक्स्ट मतलब जो भी मतलब सी एन डब्ल्यू आएगा वहां चेक किया जाएगा। दूसरे कंडीशन में, दूसरा कंडीशन में लिखिए कि जब पैंसठ से नब्बे डिग्री अगर इसके बीच में रहे तो इस, इस केस में नेक्स्ट टी एक्स आर, जहां पर मतलब टी एक्स आर का मतलब जहां पर यह चेक होता है, टी एक्स आर पॉइंट होगा, वहां चेक किया जाएगा और साथ ही साथ सेक्शनल कंट्रोल को सूचित किया जाएगा। जो सेक्शनल जो कंट्रोलर होंगे उसको सूचित किया जाएगा कि इस रूट के जितने भी मतलब स्टेशन मास्टर है उनको भी सूचित, बाकी जिस रूट से जो गाड़ी जा रही है उस रूट में जितने भी स्टेशन मास्टर है उनको भी सूचित किया जाएगा, सेक्शनल कंट्रोलर को भी सूचित किया जाएगा कि इस गाड़ी का तापमान पैंसठ से नब्बे डिग्री हो गया है, इस गाड़ी का बेयरिंग का तापमान, ठीक। अब तीसरा नंबर पॉइंट में लिखेंगे, ठीक। तीसरा नंबर में क्या लिखेंगे, अगर नब्बे डिग्री या नब्बे डिग्री से अधिक अगर उस रेक का या उस डिब्बा का मतलब कोई भी मतलब उसका बेयरिंग का तापमान उससे नब्बे डिग्री से अगर जब अधिक हो गया है <coughs> तो हम क्या करेंगे, हम्म, उसको मतलब कि हम आइसोलेट कर देंगे, यानी उस डिब्बा को हम काट करके अलग कर देंगे, ठीक है। तीनों कंडीशन में आप समझ गए, वीडियो को बैक करके कीजिए थोड़ा सा, तब ये ठीक नहीं है। आगे बढ़ते हैं, बहुत ज्यादा हो गया ना, तो ये तो हो गया। छप्पन में हम चलते हैं। छप्पन में क्या करें कि रेल स्प्रिंग कारखाना कहाँ है। देखिए अब रेल स्प्रिंग कारखाना जो है सिंथौली में है। अब कहेगा इसमें सिंथौली तो ऑप्शन है ही नहीं है, तो देखिए यहाँ पर ग्वालियर है, ठीक है। तो देखिए स्टेट अगर पूछता है तो मध्य प्रदेश कहाँ पर है, एमपी में, एमपी मध्य प्रदेश। एमपी के किस जिला में है, तो ग्वालियर जिला में है। कौना में है, ग्वालियर जिला में है। और ग्वालियर जिला के किस जगह पर है, तो सिंथौली में है। सिंथौली आप लिख लीजिएगा, ठीक है। मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिला के सिंथौली में है, इसलिए मैंने तीनों लिखे हैं। यह तीनों ऑप्शन जो है आपको देखने को मिलेगा। जैसे आपको यहाँ पर लिख दिया ग्वालियर, केवल जिला का नाम लिखा है।
ठीक है। और कहीं कहीं आपको ऑप्शन में जो है एमपी रहता है, कहीं ऑप्शन में सिंथौली रहता है, ठीक है। तो आप तीनों लिख लीजिएगा, ये एक ही क्वेश्चन का आंसर है। रेल स्प्रिंग कारखाना कहाँ है? तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिला के सिंथौली नामक जगह पर स्थित है। आगे बढ़ते हैं, आईसीएफ बोगी के व्हील बेस कितना होता है? देखिए व्हील बेस का जब क्वेश्चन आया है, इसी का जो फर्स्ट पार्ट का जो मैंने वीडियो जो मैंने बनाया है MODEL QUESTION BANK का, बहुत डिटेल में उसमें बताया गया, पूरा फिगर बना बना इस क्वेश्चन को बताने में हमको डेढ़ घंटा समय लग गया है, क्योंकि ये क्वेश्चन पर मैंने पांच क्वेश्चन छः छः क्वेश्चन को डिस्कस किया है। इसमें भी आप अभी अभी देखें कितना हुआ, तो अगर तीस क्वेश्चन का ही डिस्कस किए, पांच ही बताया तो तीस पच्चीस डेढ़ सौ, डेढ़ सौ क्वेश्चन को मैंने उसमें क्लियर किया है, ठीक है। तो यह ICF का व्हील बेस, देखिए इसमें कंफ्यूज आप लोग करते हैं, एक होता है व्हील बेस और एक होता है व्हील गेज, ठीक है ना। तो हम क्या करते हैं कि यहाँ पर हम एक, एक मैंने यहाँ पर एक बोगी बना देते हैं, ठीक है, ट्रॉली जिसको बोलते हैं। तो देखिए व्हील बेस और व्हील गेज में अंतर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका पूछा है व्हील बेस ICF का, तो यहाँ पर अट्ठाईस सौ छियानवे रह है, ठीक है, तो डी नंबर आंसर। तो यह हो जाता है व्हील बेस, हम इसी को बोलते हैं, अर्थात एक जो बोगी जो होता है उसमें दो एक्सल होता है एक बोगी में, तो दोनों एक्सल के सेंटर के बीच यानी दो चक्कों के बीच भी कहीं कहीं क्वेश्चन आ जाता है। इसमें जो दूरी जो होता है उसको हम व्हील बेस बोलते हैं, जो अट्ठाईस सौ छियानवे होता है। किसमें? ICF का मैं बात कर रहा हूं, ठीक। और व्हील गेज, व्हील गेज उसे कहा जाता है जो चक्का, दोनों चक्के के बीच का जो दूरी होता है, ठीक है ना, एक ही एक्सल पर दोनों चक्के के बीच की दूरी जो होता है यह होता है, मतलब है, क्या बोलते हैं इसको, व्हील गेज कहा जाता है। तो यह होता है सोलह सौ एम एम, ठीक है। अब इसमें स्टैंडर्ड हो गया, स्टैंडर्ड सोलह सौ एम एम, लेकिन इसमें ICF में, अब यहाँ पर लिख दूं कि ICF में व्हील गेज कितना होता है, तो सोलह सौ प्लस टू, यहाँ पर टू नहीं लिखा रहा है, ठीक है, प्लस टू माइनस वन, ठीक है। और इसी में अब देखिए ICF का हो गया, और इसी में LHB का व्हील गेज कितना होता है, कहाँ लिखूं मैं, यहीं पर लिख देता हूं LHB का, तो इसमें होता है सोलह सौ प्लस माइनस इसमें वन होता है, ठीक है। तो देखिए ICF में जो है व्हील गेज जो है सोलह सौ प्लस टू यानी अधिकतम सोलह सौ दो माइनस वन अर्थात न्यूनतम पंद्रह सौ निन्यानवे, ठीक, समझ रहे हैं ना। LHB में व्हील गेज जो है आपको प्लस माइनस वन होता है, यानी अधिकतम सोलह सौ एक और न्यूनतम पंद्रह सौ निन्यानवे, ठीक। और स्टैंडर्ड साइज अगर पूछता है तो दोनों के लिए ICF LHB दोनों के लिए व्हील गेज स्टैंडर्ड सोलह सौ एम एम होता है, ठीक। कंफर्म होगा आप आपके क्वेश्चन में व्हील बेस का, तो व्हील बेस ICF के लिए क्या होता है अट्ठाईस सौ छियानवे, ठीक है, ये हो गया ICF के लिए। और LHB, LHB के लिए कितना होता है, LHB के लिए ये होता है पच्चीस सौ साठ एम एम, ठीक है। तो यह हो गया व्हील गेज। तो इसमें आप ज़्यादातर कंफ्यूज करते हैं व्हील बेस व्हील गेज, ये दोनों में। और व्हील गेज में यहाँ पर एक क्वेश्चन में देखिए, इसमें एक बताया, इसमें भी दो है, इसमें भी दो है, तो अधिकतम न्यूनतम, ठीक। स्टैंडर्ड यहाँ लगभग चार पाँच यानी क्वेश्चन छः सात क्वेश्चन यहाँ पर आपका क्लियर होता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं आप, मुझे लगता है कि आपके दिमाग में फिट हो गया होगा। चलिए अंठावन नंबर, अंठावन नंबर में क्या कर रहा है कि 24 कोच वाली ट्रेन का रख रखाव के लिए कितना समय लगता है, ठीक है। तो रख रखाव के लिए बात किया है कितना समय लगता है, ठीक है ना। तो ये हो जाता है आपको अंठावन के बी यानी छः घंटा समय लगता है, ठीक। उनसठ में चल दिए, उनसठ में लोड किए गए कोचिंग स्टॉक पर न्यूनतम बफर ऊंचाई, देखिए लोड मतलब लोडेड कंडीशन में आप पूछ रहा है, ठीक है। तो लोडेड कंडीशन में जो है दस सौ तीस एम एम होता है और यहाँ पर हम लिखते हैं, और इम्पीटी कंडीशन माने खाली स्थिति में ग्यारह सौ पाँच होता है और लोडेड कंडीशन में दस सौ तीस होता है। दोनों को घटा दीजिए पचहत्तर आ जाएगा, ठीक है, पचहत्तर एम एम, सब एम एम में है, ठीक है ना। तो यह मैंने पचहत्तर निकालने का कारण हम क्या, कारण क्या है कि क्वेश्चन आता है कि दोनों कोच, जिसे हम कैसे बनाए यहाँ पर फिगर, जिसे मान लेते हैं कि यह एक कोच हो गया, ठीक, और यहाँ पर एक कोच हो गया, दोनों में यहाँ पर बफर लगा रहता है, जान ही रहे हैं, ठीक है ना। तो दोनों कोच के बफर में ऊंचाई जो होता है ना, ऊंचाई दोनों में ये कितना से अधिक नहीं होना चाहिए, ऊंचाई में अंतर, ऊंचाई में अंतर कितना से अधिक नहीं होना चाहिए, तो पचहत्तर एम एम, ठीक है। क्योंकि अधिकतम मान लेते हैं कि ऊंचाई हो गया मतलब इम्पीटी कंडीशन में ग्यारह सौ पाँच और न्यूनतम मान ले लोड है तो नीचा है दस सौ तीस, तो ये दोनों के बीच में यहाँ पर अंतर पचहत्तर एम एम से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है, नहीं तो गाड़ी का बफर जो है एक दूसरे में टच नहीं करेगा, ठीक है, जर्किंग वर्किंग या ब्रेकिंग लगेगा तो खतरा हो सकता है, ठीक, समझ गए ना। ज़्यादा नहीं चिल्लाऊंगा, खांसी आ जा रहा है, ठीक है। चलिए साठ नंबर में क्या कह रहा है कि कोचिंग स्टॉक पर डीबी की रिलीजिंग टाइम, देखिए यहाँ पर रिलीजिंग टाइम पूछ रहा है, ठीक है, डीबी को या कोचिंग के या इस तरह भी लिख देता है कि ब्रेकिंग का रिलीजिंग टाइम कितना होता है, ठीक है। तो यहाँ क्या है रिलीजिंग टाइम, तो यह हो जाएगा पंद्रह से बीस सेकेंड। ऊपर भी एक क्वेश्चन आया था कि अप्लाई, अप्लाई जो है तीन से पाँच सेकेंड में होता है, लिख लीजिएगा, और क्या होता है अप्लाई, और ये हो गया रिलीजिंग, तो रिलीजिंग हो गया आपको पंद्रह से बीस सेकेंड, ठीक है। तो देखिए यहाँ भी आपका तीस से मैंने शुरू किया था या साठ हो गया, यहाँ भी आपको हमने साठ क्वेश्चन है, साठ है क्या बोलते हैं तीस क्वेश्चन को मैंने क्लियर किया, लेकिन तीस क्वेश्चन जगह पर हमको लगता है कि डेढ़ सौ क्वेश्चन को मैंने क्लियर किए होंगे, अगर पाँच क्वेश्चन के ही एवरेज जोड़ेंगे तो। ठीक है, तो हमको जहाँ तक लगता है कि आप लोगों को पूरी तरह समझ में आया होगा। अब हम आपको यह बता दें क्या पहले तो हम बता ही दिए कि यह जो MODEL QUESTION BANK जो है, यह ऐसा क्वेश्चन बैंक है जिससे इसी से आपके जहाँ भी काम करते हैं, मतलब कि वहाँ का अधिकारी जो सीएमई जो होते हैं, डीवाईसीएमई डिप्टी साहब, इसी सबसे क्वेश्चन जो है वो सेट करते हैं। ठीक है, तो वही सब ये पीडीएफ है। यह पीडीएफ आपको कैसे मिलेगा, इसके लिए मेरे WhatsApp नंबर पर छियानवे तिरानवे संतावन चौदह छब्बीस, ठीक है, इस पर आप मैसेज करेंगे, फ़ोन नहीं करेंगे, मैसेज करेंगे, आपको पीडीएफ प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, और क्या बोलते हैं, LDCE JE, AWM, AME या हेल्पर टू टेक्नीशियन, इस सभी के लिए अच्छे से अच्छे मतलब ढंग से तैयारी करने के लिए इस WhatsApp पर मैसेज करें, पीडीएफ प्राप्त करें और क्या बोलते हैं इसको TEST SERIES, TEST SERIES में जरूर जुड़े, क्योंकि TEST SERIES देने से बहुत ही मतलब फायदा होता है। आपको यह पता चलता है कि कि मैं मेरा तैयारी कितना है, कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, कितना हमको पढ़ना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, यह सब चीज़ जो है मतलब टेस्ट देने से पता चलता है। ठीक है, इसलिए टेस्ट जरूरी है। बहुत सारे मेरे भाई जो टेस्ट देते हैं वो बोलते हैं कि आ, अभी हम नहीं, अभी पीडीएफ मैं पढ़ रहा हूँ, बाद में TEST SERIES में भाग लेंगे। अरे TEST SERIES देते रहिए, समझ में आएगा उस तरह कितना नंबर आ रहा है, आपको ये समझ में आएगा कि कितना हमको गलत हो रहा है, क्यों गलत हो रहा है, कहाँ हमें कमी है, वो क्वेश्चन पकड़ में आएगा। ठीक है, इसलिए TEST SERIES देना चाहिए। ठीक है, और एक और बात कहूँगा कि जो भाई मेरे एग्जाम हो जा रहा है तो वो अपने क्वेश्चन को मेरे पास भेज दे ताकि मैं उसका वीडियो बना दूं या TEST SERIES में भी काम आ जाए। ठीक है, तो जो भाई का मतलब हो गया है एग्जाम, वो अपना क्वेश्चन भेज देंगे। अगर आंसर शीट जारी हो गया होगा तो आंसर शीट के साथ में भेजेंगे उसको, ताकि मैं उसको अच्छे ढंग से मैं डिस्कस करके वीडियो मैं बना दूं, आप भी कंफर्म हो जाइएगा और भी सारे दोस्त कंफर्म हो जाएंगे। इसलिए क्वेश्चन जब भी आपका एग्जाम हो जाता है तो क्वेश्चन आप भेज दिया करें। ठीक, आप लोग जो है, मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। हाँ, आज जो है बाईस नवंबर है, ठीक है, जो वीडियो देखते हैं वो वीडियो कहीं समाप्त करें। मैं एक सूचना देना चाहता हूँ जो ज़्यादातर कमेंट में पूछा जाता है कि बच्चे का तबीयत कैसा है। मैं एक बार जो मुझसे ज़्यादा मतलब कि लगाव है उनको, ज़्यादातर जो पूछते हैं उनके लिए मैं बता दूं कि बच्चा मेरा बिल्कुल ठीक है, लेकिन अभी बनारस में ही है, जून से ही वहाँ पर मौजूद है, लेकिन बिल्कुल अब ठीक हो गया है। दिसंबर के लास्ट तक उम्मीद है कि मेरे पास मेरा बच्चा, मेरा लड़का आ जाएगा। ठीक है, छः सात महीना हो गया उसको एडमिट हुए हुए, अभी हॉस्पिटल में ही है, लेकिन अब बिल्कुल फिट हो गया है, पहले की तरह खेल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ये आप लोग के लिए गुड न्यूज़ है जो ज़्यादातर मुझसे पूछते हैं। ठीक है, चलिए मैं वीडियो का समाप्त करता हूँ। मैं वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा और अपने दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा। ठीक है, चलिए मैं वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।